धम्वपद चित्वग्गो गाथा कथा नंबर 43 ये सौरय इस्थिवर की है सौरय को शौरय भी बोलते हैं और सौमय भी बोलते हैं दौनों बात हैं पाली के अंदर यहां सौमय वाला सौरय है जो सौरय था उसकी अपनी एक पत्नी थी वो बड़ा इस्त्री प्रेमी था इस्त्री देखतर मचल जाता था एक उसने शादी की उसके दो बच्चे हुए वहां पर वो रुका नहीं उसको दूसरी इस्त्री से प्यार हुआ प्रेम हुआ उसने फिर शादी की दो बच्चे उस उसको पवज्जा दी, मा कच्चा ने उसको धंग साधना सिखाई और धंग साधना सिखाते समय वहां भिक्कू अक्सर पूशा करते थे, सौरे तो यह कौन से बच्चे जादा अच्छे हैं, पहली पत्नी के या दूसरी पत्नी के, सौरे इस्थिवर बाद में अरत हो गए, अ सारे राग और द्वे से मुत्थ हो गए, तब भगवान बुद्ध ने ये गाथा कौसर जनपत में कही गाथा नमबर 43 इस प्रकार है। ने तंग माता पिता करिये, यानि नहीं कर सकते माता पिता जितनी, अईये वापी चैय याद का, अन्य कोई भी वापी माने कोई भी ने याद का, याद का माने जो ग्यात में हो जानकारी में हो, यानि जितने भी जानकार हैं, भाई बंदू रिजदार हैं, वो भी इतनी भ सम्यक रूप से, सही रूप से, सही दिसा में संकल्प किया हुआ मन, चित्तंग, सयोसो नैततो करे उससे बढ़कर कोई भी तब स्रेश्ट नहीं हो सकता इसका मदलब यह है कि माता पितावी आपने बच्चे की इतनी भलाई नहीं करते और नहीं कोई दिस्दार, कोई बंदू इतनी भलाई करता है जितनी भलाई आपका मन जो अच्छे काम में लगा हुआ हो, वो करता है यह इस गाथा का सार है, इसका मतलब यह हुआ कि माता पिता अपनी जम्मेदारी निभाते है और भाई बंदू जितने भी हैं, वो सब अपनी जम्मेदारी निभाते हैं सही करके रखते हैं, मगर अगर आपका मन दूसित है, आपका मन संकल्प से भरा हुआ है पाप से भरा हुआ है, तो फिर आप अपने दुस्मन खुदी है, आपका कोई फायदा नहीं कर सकता और अगर आपका मन सही दिसा में लगा हुआ है, आप सही काम करते हैं पंच सील का पालन करते हैं किसी को हानी नहीं पहुचाते हैं सराब नहीं पीते हैं जुआ नहीं खेलते हैं चोरी नहीं करते हैं वेबचार नहीं करते हैं हत्या नहीं करते हैं जूट नहीं बोलते हैं तो माता पिता जितनी भलाई आप की कर सकते हैं या कोई भाई बन्दु जितनी भलाई कर सकते हैं उससे हजार गुना जयादा भलाई आपका ये मन आपके लिए करेगा आपका चित्त आपके लिए करेगा ये चित्तवक्की गाथा नमबर 43 है बहुत सल भासा में बताई हुई गाथा है बहुत अच्छी गाथा है अपने मन को सुद्ध रखेंगे तो आपकी भलाई सबसे ज़्यादा आपका मन ही करेगा आपके नहीं है ये गाथा केई जी के इस पर का भी बताई हुई है कि महा का चायन अपना चीवर बदल रहे थे उस समय जो सौरे है उसने उनको ची जानी महसुस हुई उसके बाद उन्होंने बड़ी छमाई आजाचना की महा कच्छान ने उनको तब पबज्जा दी अधिकार दिया कहानी कैई बार बदल जाती है इसलिए कहानी जितनी भी है आप सार में जाइए जो कथा हैं वो बदलती रहती हैं जो गाथा हैं वो बिलक संखन शरनं गच्छामे धाम शरनं गच्छामे धाम शरनं गच्छामे